हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? First class. दोस्तों आज हमारे सिलेबस की पहली क्लास में हम अपना टॉपिक शुरू करेंगे INTRODUCTION to micro economics से। किससे? INTRODUCTION to micro economics. ठीक है, ECONOMICS क्या होता है, इसकी क्या क्या ब्रांचेज होती हैं, किस तरीके से ये एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं, वो तमाम चीजें हमें इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर, इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर पढ़नी है। और इस टॉपिक को खत्म करने के बाद हम आगे सिलेबस पर बढ़ेंगे, जिसमें डिमांड, सप्लाई, मार्केट स्ट्रक्चर, ये तमाम चीजें हमें पढ़नी है। ठीक है, लेकिन ऑब्वियसली सबसे पहले तो जो हमारे सिलेबस की जड़ है, जहां से आपका जो कंटेंट है शुरू होता है, उसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त करनी होगी और उसी के लिए हम चैप्टर करेंगे INTRODUCTION to micro economics. ठीक है, ECONOMICS हम जानते हैं हमारा एक मेन सब्जेक्ट है और ऑब्वियसली ECONOMICS क्या होता है, ये और टर्म से कैसे डिफरेंट है, ये हमें पहले जानना जरूरी है। ठीक है, तो आज की क्लास में अगर हम देखें इस चैप्टर की अगर मैं बात करूं, INTRODUCTION to micro economics की अगर मैं बात करूं, तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में मुझे आपको तीन चार तीन चार कॉन्सेप्ट जो है मेन आपको बताने हैं। ठीक है, सबसे पहले तो जो अभी टॉपिक जस्ट हम शुरू करेंगे वो डेफिनेशन ऑफ ECONOMICS से शुरू करा जाएगा। ठीक है, कि ECONOMICS बेसिकली होता क्या है, इसकी ब्रांचेस क्या होती है, micro economics, मैक्रो economics, शायद आपने सुना होगा, तो उसके बारे में हम विचार विमर्श करेंगे। ठीक है, दूसरा टॉपिक जो हम शुरू करेंगे इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर, that is what central problem. Central problem हमारी कंट्री की, हमारी कंट्री की भी, अदर कंट्रीज की भी कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स, कुछ कुछ बेसिक इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स जो सबके सामने रहती हैं, उनके बारे में चर्चा की जाएगी। उसके बाद एक ग्राफिकल कंटेंट हम पढ़ेंगे, that is P P C और P P F, it is production possibility curve और you can say production possibility frontier. ठीक है, ये टॉपिक यहां पर करा जाएगा। बेसिकली इसका जो इस्तेमाल है वो सेंट्रल प्रॉब्लम को प्रेजेंट करने के लिए होता है कि हम किस तरीके से सेंट्रल प्रॉब्लम्स को प्रेजेंट करते हैं ग्राफिकली। एंड फाइनली उसके बाद जो लास्ट टॉपिक होगा, अदर मिसलेनियस कंसेप्ट्स, जो डिफरेंट डेफिनेशंस हैं ECONOMICS की, जो अलग अलग राइटर्स ने, अलग अलग इकोनॉमिस्ट ने, अलग अलग थिंकर्स ने दी है, उसके मेथड्स जो है स्टडी करने के, वो सब आपका हम इस इस टॉपिक, इस पर्टिकुलर टॉपिक में पढ़ेंगे। ठीक है, ऑल्दो कई बुक्स में जो ये वाला कंटेंट है सबसे पहले दिया गया है, लेकिन वो ज्यादा समझ आए, हम ज्यादा उसका एनालिसिस कर सके, तो इसीलिए ये वाला पर्टिकुलर टॉपिक मैं आपको चैप्टर के एंड में कराऊंगा। ठीक है, हम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाएंगे ECONOMICS की मीनिंग से पीपी पीपीएफ की तरफ, और उसके बाद फिर मिसलेनियस टॉपिक्स। ओके दोस्तों, तो शुरू करते हैं सबसे पहले कि भाई जो टॉपिक, जो सब्जेक्ट हम पढ़ने जा रहे हैं, यानी कि ECONOMICS, वो होता क्या है। ठीक है, ECONOMICS होता क्या है, तो आइए डेफिनेशन के लिए शुरू करते हैं। ध्यान दीजिए दोस्तों, मैं यहां पर दो वर्ड लिख रहा हूं, एक है आपका ECONOMICS और दूसरा है इकोनॉमी। ओके, दोनों वर्ड हम सुन चुके होंगे डेफिनेटली पहले। ये होता क्या है, इनकी मीनिंग क्या होती है, आइए जरा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। अगर मैं पहले सिर्फ डेफिनेशन की बात करूं कि भाई इनकी डेफिनेशन क्या होती है, तो अगर ECONOMICS को एक सिंपल वर्ड्स में अगर मैं एक्सप्लेन करना चाहूं तो उसका मतलब क्या होगा? Economics is about economics is about making choice making choice in the presence of scarcity, in the presence of scarcity. Economics is about making choice in the presence of scarcity. इस डेफिनेशन में जो हमने शॉर्ट में ECONOMICS की डेफिनेशन बिल्कुल सिंपल वर्ड्स में लिखी है, दो मेन वर्ड हमारे सामने आ जाते हैं। एक तो है वर्ड चॉइस और एक है स्केर्सिटी। मैं रिपीट कर दूं, economics is about making choice in the presence of scarcity. Okay, choice क्या है, स्केर्सिटी क्या है और ECONOMICS का इनसे क्या लेना देना है, इसके बारे में भी चर्चा की जाएगी। इकोनॉमी की बात करें, इकोनॉमी की बात करें तो इकोनॉमी क्या होता है? Economy is a system which provides living to the people, living to the people. Okay, यहां पर अगर हम बात करें इसकी डेफिनेशन में, it is a what system of providing living. देखो, हम पहले इकोनॉमी की जो चर्चा है वो पहले करते हैं। इकोनॉमी का मतलब क्या? देखो, हमारी कंट्री है, एक नंबर ऑफ पॉपुलेशन हमारी कंट्री में रहती है, सवा सौ करोड़, एक सौ तीस करोड़ के आसपास लोग हमारी कंट्री में रहते हैं। उनके सर्वाइवल के लिए, उनकी बेसिक नेसेसिटीज को पूरा करने के लिए, अदर रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए उन्हें इनकम की जरूरत होती है, उन्हें इनकम की जरूरत होती है। ऑब्वियसली अगर इनकम की जरूरत होती है तो उनके पास काम होना चाहिए, वर्क होना चाहिए उस इनकम को जनरेट करने के लिए, ठीक है। उस काम को प्रोवाइड कराना, लिविंग सोर्स प्रोवाइड कराना इकोनॉमी के अंदर, जॉब्स क्रिएट करना, अदर जो आपके बिजनेसेस हैं वो क्रिएट करना, ताकि लोग सर्वाइव कर सकें, लोग इनकम जनरेट कर सकें, अपनी रिक्वायरमेंट्स को, अपनी नीड्स को पूरा कर सकें। ये जो कंप्लीट सिस्टम है उसी को क्या कहा जाता है? इकोनॉमी। फॉर एग्जाम्पल, जो हमारी कंट्री की गवर्नमेंट है वो पॉलिसीज बनाती है, वो बजट बनाती है, जिससे गवर्नमेंट, जिससे जो जॉब्स हैं वो क्रिएट हो सके। जो हमारे अदर प्राइवेट इन्वेस्टर्स हैं वो अपनी फैक्ट्री स्टैब्लिश करते हैं, अपनी इंडस्ट्री स्टैब्लिश करते हैं, ताकि वहां पे मैन्युफैक्चरिंग का, सर्विसिंग का, ट्रेडिंग का काम हो सके, लोग वहां पे जो पॉपुलेशन है वो आके काम कर सके, उन्हें अर्निंग मिल सके। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर एक इकोनॉमी में चलता है इसे क्या कहा जाता है? इकोनॉमी। ठीक है, कंट्री के अंदर जो पूरा सिस्टम चल रहा है इसी सिस्टम को क्या कहा जाता है? इकोनॉमी कहा जाता है। और बेसिकली अगर इसका मेन पर्पस क्या है, वो क्या है? कंट्री के लिए जी डी पी अर्न करना, मतलब कंट्री के लोगों को लिविंग प्रोवाइड कराना। ओके, तो ये मीनिंग होती है इकोनॉमी की। ECONOMICS की मीनिंग अभी ड्यू है, हमने सिर्फ लिखा है, समझा नहीं है, इसको समझेंगे अभी हम। लेकिन मेन डिफरेंस ECONOMICS और इकोनॉमी की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों क्या होता है, जो ECONOMICS है और जो इकोनॉमी है, ECONOMICS is a study, ये एक सब्जेक्ट है जो हम पढ़ते हैं अलग अलग इश्यूज को लेकर, ठीक है। जबकि इकोनॉमी क्या होता है, एक सिस्टम होता है, ठीक है। तो ऑब्वियसली दोनों वर्ड सेम नहीं है, दोनों का मीनिंग अलग अलग है। हाँ, वो बात अलग है दोनों मिलते जुलते हैं, सिंपल एक कंसेप्ट के अंदर हम दोनों को स्टडी करते हैं, ठीक है, एक ही एक ही फील्ड से जुड़े हुए हैं लगभग, लेकिन हाँ जो मीनिंग है वो दोनों की एक दूसरे से डिफरेंट है। ओके, सो ECONOMICS कुछ और है, इकोनॉमी कुछ और है, ठीक है। Economics is about making choice in the presence of scarcity, ये क्या है अभी समझेंगे हम इसको, ठीक है। हाँ, इतना पता चल गया कि ECONOMICS एक स्टडी है, एक सब्जेक्ट है जो हम पढ़ते हैं, जबकि दूसरी ओर एक कंट्री को रन करने के लिए हमें जो एक लिविंग सिस्टम चाहिए, उस सिस्टम को हम क्या कहते हैं, इकोनॉमी कहते हैं। और एक चीज और याद रखिएगा दोस्तों कि भाई ये providing living to the people, to the people of a country, ठीक है। कंट्री बड़ी या इकोनॉमी बड़ी, अगर आपसे एक बेसिक क्वेश्चन नॉर्मली पूछा जाए कि जो इकोनॉमी है वो बड़ी होती है या कंट्री बड़ी होती है, तो याद रखिएगा दोस्तों जो इकोनॉमी का दायरा है वो कंट्री से बड़ा होता है, ठीक है। अगर मैं कंट्री की बात करूं, what is a country, तो जो हमें अपनी कंट्री की पॉलिटिकल बाउंड्री, इंडिया की पॉलिटिकल बाउंड्री नजर आती है, भाई जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी, गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश, जो एक हमारे सामने पॉलिटिकल बाउंड्री है वो हमारी कंट्री है। लेकिन जो एक इकोनॉमी के कंट्रोल, कंट्री के कंट्रोल की एक्टिविटीज हैं वो इंडिया से बाहर भी होती है, ठीक है। तो इसीलिए इकोनॉमी का जो दायरा है वो डेफिनेटली क्या आपका कंट्री से बड़ा होता है। सर कैसे, इसका एग्जांपल दीजिए। ऑब्वियसली देखो भाई, मान लीजिए इंडिया के किसी इंडस्ट्रियलिस्ट ने जो फैक्ट्रीज हैं वो अफ्रीका में या आपका अरेबियन कंट्रीज में, यू एस ए में, कनाडा, कहीं पर भी स्टैब्लिश करा हुआ है अपना बिजनेस, एक इंडियन ब्रांच वहां पे ओपन है। अब वहां पर जो काम हो रहा है, जो एक्टिविटी हो रहा है, वो इनकम जनरेट करके देगा किसको, इंडिया को। तो डेफिनेटली वो चीज इंडिया ही कंट्री से बाहर है, लेकिन वहां पर इनकम जनरेट हो रही है इंडिया के जी डी पी के लिए। ठीक उसी तरीके से भाई मान लीजिए कोई इंडियन जो आपका क्या कहते हैं एयरलाइन सर्विसेज है, एयरवेज सर्विसेज है, कोई भी लाइक जेट एयरवेज और एयर इंडिया, अब वो इंडिया से बाहर भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करा रहे हैं, भाई वो यूरोप जाते हैं, वो आपका यू एस जाते हैं, वो अफ्रीकन कंट्रीज जाते हैं। अब ऑब्वियसली जो वो सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं करा रहे हैं वो इंडिया की पॉलिटिकल बाउंड्री से बाहर है, लेकिन जो जी डी पी जनरेट हो रहा है किसके लिए हो रहा है, वो इंडिया के लिए हो रहा है। तो इसीलिए इकोनॉमी का जो दायरा है वो कंट्री से बड़ा होता है, हमें इस चीज की भी जानकारी होनी चाहिए। सो well well, अभी तक हमने ECONOMICS और इकोनॉमी के बारे में चर्चा करी, ये कंसेप्ट हमने यहाँ पे समझा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे हमारे साथ ड्यू चल रही है ECONOMICS की मीनिंग कि सर हमने लिख तो लिया चॉइस स्केर्सिटी, लेकिन इन एक्चुअल ECONOMICS का दायरा क्या है, ठीक है, वो हम समझते हैं। आइए इसको हटा देते हैं, होप आपने नोट किया होगा।
<clears throat> नेक्स्ट देखिए, अगर मैं ECONOMICS की डेफिनेशन पर जाऊं, अगर मैं ECONOMICS की डेफिनेशन पर जाऊं और उसको समझूं, तो उस पर जाने से पहले मुझे एक वर्ड को समझना होगा, and that is what, economic problem. ये क्या, इकोनॉमिक प्रॉब्लम, ये वर्ड। सर अब ये वर्ड क्या होता है, what is economic problem? दोस्तों अगर हम इसको एक सिंपल से शब्दों में अगर खत्म करें, what is basically economic problem is, it is problem of choice. It is problem of choice. ठीक है, प्रॉब्लम ऑफ what, choice. ये चॉइस सर वर्ड अभी हमने डेफिनेशन में लिखा था, किसकी, ECONOMICS की। यस एग्जैक्टली, वहीं से हम शुरू करेंगे। हम उस चॉइस वर्ड का जन्म कैसे हुआ, स्केर्सिटी की वजह से हुआ। स्केर्सिटी क्या होती है उसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है, और तब हमें ECONOMICS की मीनिंग क्लियर होगी। कैसे, फॉर उसके लिए दोस्तों ये नोट कर लिया आपने, economic problem is equals to what, problem of choice. चलो नहीं भी करा, इसको एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए मान लीजिए मान लीजिए ये एक पर्टिकुलर एग्रीकल्चर लैंड है, ये खेत है, ठीक है, किसान के पास जमीन आती है। अब वो जो किसान है वो इस एग्रीकल्चर लैंड में वीट का प्रोडक्शन कर सकता है, या फिर राइस का प्रोडक्शन कर सकता है, या फिर शुगर कैन का प्रोडक्शन कर सकता है, या फिर वो इसमें पल्सेस का प्रोडक्शन कर सकता है, या फिर वो इसमें वेजिटेबल्स का प्रोडक्शन कर सकता है। मतलब उसके पास चार पांच ऑप्शन आ गए, ठीक है। एक एक पर्टिकुलर एरिया में उसके पास एग्रीकल्चर लैंड है, उसमें वो वीट का प्रोडक्शन कर सकता है, राइस का, शुगर कैन का, पल्सेस का और वेजिटेबल्स का। उसके पास ये तीन चार ऑप्शन क्रिएट हो गए, ठीक है, क्लियर। अब दोस्तों ध्यान देंगे, अगर मैं बात करूं वीट की, अगर मैं बात करूं राइस की, शुगर कैन, पल्सेस, वेजिटेबल्स, दोस्तों ये क्या है? ये है आपकी वांट्स, ये है उस फार्मर की वांट्स जो वो प्रोड्यूस करना चाहता है। वो वीट प्रोड्यूस करना चाहता है, वो राइस प्रोड्यूस करना चाहता है, शुगर कैन है, उसके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। So these are wants of the farmer, human wants, ठीक है। लेकिन नेचर से, नेचर के द्वारा उसके पास क्या चीज अवेलेबल है? उसके पास अवेलेबल है एग्रीकल्चर लैंड, और ऑब्वियसली ये एग्रीकल्चर लैंड क्या है? रिसोर्स। ये क्या है? रिसोर्स, ठीक है। अब ऑब्वियसली हमें यहां पर साफ साफ पता चल रहा है कि जो वांट्स हैं वो रिसोर्सेज से ज्यादा है। जो वांट्स हैं वो रिसोर्सेज से क्या है? ज्यादा है। भाई अगर हम फार्मर की रिक्वायरमेंट की बात करें, उसके पास चार पांच ऑप्शंस हैं प्रोडक्शन के लिए, लेकिन क्योंकि एग्रीकल्चर लैंड का साइज इतना बड़ा नहीं है, जो फार्मिंग लैंड है वो आपकी काफी छोटी है, एरिया में कम है, तो इन सब का प्रोडक्शन इस एग्रीकल्चर लैंड में नहीं हो सकता। वो किसी एक का या किसी मैक्सिमम दो का प्रोडक्शन इस एग्रीकल्चर लैंड में कर सकता है, ठीक है। दोस्तों इस सिचुएशन को इस सिचुएशन को नाम दिया जाता है, इस सिचुएशन को नाम दिया जाता है स्केर्सिटी।
इस सिचुएशन को नाम दिया जाता है स्केर्सिटी। स्केर्सिटी को अगर हम हिंदी में बोलें तो दुर्लभता। इसका मतलब क्या होता है? दुर्लभता। दुर्लभता का मतलब आप जानते हैं किसी भी चीज की कमी। So scarcity is a situation, scarcity is a situation which states excess excess of human wants human wants over over available resources, excess of human wants over available resources. ठीक है, जो भी हमें हमें नेचर ने रिसोर्सेज दिए हैं वो काफी कम है और उसके बदले जो हम अपना क्या कहते हैं रिक्वायरमेंट है वो पूरा करना चाहते हैं, वांट्स, वो बहुत ज्यादा है। तो ये मीनिंग हुई दोस्तों स्केर्सिटी की, और स्केर्सिटी वर्ड हमारे ECONOMICS की डेफिनेशन में आ रहा था। ठीक है, making choice in the presence of scarcity. तो स्केर्सिटी की मीनिंग तो क्लियर हो गई हमें कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो कम है और वांट्स हमारी क्या है, ज्यादा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब लेकिन प्रोडक्शन तो करना ही है ना, उस फार्मर को उस एग्रीकल्चर लैंड में प्रोडक्शन तो डेफिनेटली करना ही है। अब या तो वो वीट का प्रोडक्शन कर सकता है या राइस का, शुगर कैन का, पल्सेस का, वेजिटेबल का, तो ये उसके सामने ऑप्शंस हैं। मान लीजिए वो फार्मर आप हो, ठीक है, एज्यूम करिए कि जो मैं एग्जांपल दे रहा हूं ये जमीन जो है ये आप ही की है, ठीक है, आप इन चारों पांचों का प्रोडक्शन करना चाहते हो, ठीक है, लेकिन सबका प्रोडक्शन नहीं कर सकते, किसी एक या मैक्सिमम दो का प्रोडक्शन हो सकता है। तो बताइए दोस्तों आप इसमें से किसका प्रोडक्शन करेंगे, बताइए, वीट का, राइस का, शुगर कैन का, पल्सेस का, वेजिटेबल्स का। ठीक है, अब ध्यान दीजिए दोस्तों, ये सवाल आपके दिमाग में आते ही किसका प्रोडक्शन करना चाहिए, हमारे सामने कई सारी कैलकुलेशन आ जाती है कि यार हमारे पास पहले से कौन सी, अगर हमने डिसाइड कर लिया मान लो इसमें वीट प्रोड्यूस करना है, लेकिन हमारे घर में वीट पहले से ही पड़ा था तो बेकार हो जाएगा। ठीक उसी तरीके से आपने कहा चलो यार राइस का प्रोडक्शन कर लेते हैं, लेकिन पता चला मार्केट में राइस का दाम अच्छा नहीं चल रहा है, शायद ना बिके और आपको लॉस हो जाए। ठीक है, मार्केट में जो पल्सेस है उसका दाम ठीक चल रहा है, लेकिन क्या ये एग्रीकल्चर लैंड पल्सेस के प्रोडक्शन के लिए सबसे अच्छा है? तो ये तमाम चीजें आपके दिमाग में क्रिएट होनी शुरू हो जाएंगी कि किसका प्रोडक्शन करना ठीक रहेगा, किसका प्रोडक्शन करना ठीक नहीं रहेगा, और आप इमीडिएट बेसिस पर वो डिसीजन नहीं ले पाएंगे। दोस्तों ऑब्वियसली इसी सिचुएशन की वजह से, स्केर्सिटी की वजह से हमारे सामने क्रिएट होता है वही वर्ड जो अभी हमने लिखा था, and that is what economic problem. That is what economic problem. और इकोनॉमिक प्रॉब्लम को मैंने इन शॉर्ट अभी आपको बताया था कि economic problem is, yes definitely it is problem of choice. It is what problem of choice. कि भाई हमारे सामने हमारे सामने जो रिसोर्सेज हैं वो बहुत कम है, और जो वांट्स हैं वो बहुत ज्यादा हैं। हम सारी वांट्स पूरी नहीं कर सकते, लेकिन हमें ऑब्वियसली फिर उसमें सेलेक्ट करना पड़ता है। एक दो जो हमारे प्रोडक्शन के ऑप्शंस हैं उसमें से एक या दो का सिलेक्शन करना पड़ता है। अब किसका प्रोडक्शन करें, किसको सेलेक्ट करें, ये जो प्रॉब्लम हमारे सामने आती है, जो कंफ्यूजन हमारे सामने आती है, इसमें उलझे हम रहते हैं। इसी प्रॉब्लम को, इस सिलेक्शन की प्रॉब्लम को, इस चॉइस की प्रॉब्लम को ही क्या कहा जाता है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम कहा जाता है। Got it my friends? तो हमने शुरुआत करी थी अपने रिसोर्सेज के एनालिसिस को लेकर। हमें पता चला wants wants are greater than resources. It's called it's what it's called scarcity. इसे स्केरसिटी का नाम दिया जाता है। Scarcity leads to scarcity leads to economic problem, क्योंकि रिसोर्सेज क्या है, कम है, रिसोर्सेज क्या है, कम है, और वांट्स क्या है, बहुत ज्यादा है। हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा यार किसका प्रोडक्शन करें। तो ये जो प्रॉब्लम है इसे इकोनॉमिक प्रॉब्लम कहा जाता है। Now friends, now <clears throat> एक हमारे सामने सिचुएशन आई स्केरसिटी, उसने क्रिएट करी प्रॉब्लम जिसे हम कहते हैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम। और क्योंकि अगर प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली क्या उसका सॉल्यूशन भी होना चाहिए, उसका सॉल्यूशन भी होगा। अब ऑब्वियसली ये फार्मिंग लैंड आपकी है, सीधी सी बात है, सबने एग्जांपल लिया अभी, और आपको प्रोडक्शन तो करना ही है। ये चीज तो क्लियर हो गई कि भाई पांचों का प्रोडक्शन नहीं हो सकता, आपको किसी एक या दो का सिलेक्शन करना पड़ेगा। आइए उसको एनालाइज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर आप इस पर्टिकुलर एग्रीकल्चर लैंड में, ठीक है, वीट का प्रोडक्शन करते हैं, पेन दूसरा इस्तेमाल कर लेता हूं। अगर आप इस एग्रीकल्चर लैंड में वीट का प्रोडक्शन करते हैं तो मान लीजिए वो बारह हजार रुपए का प्रोड्यूस होगा। मार्केट में जो रेट चल रहा है, जो डिसाइड करा हुआ है गवर्नमेंट ने, एक मिनिमम या व्हाटएवर जो भी है, मार्केट प्राइस के अकॉर्डिंग बारह हजार रुपए का वीट प्रोड्यूस हो जाएगा। ओके, ठीक है। Now we are moving ahead. Rice, rice की वैल्यू सपोज हो जाएगी कितनी, पंद्रह हजार। राइस की हो जाएगी कितनी, पंद्रह हजार रुपए, ठीक है। शुगर कैन की वैल्यू हो जाती है सपोज एज्यूम कर लीजिए अट्ठारह हजार रुपए, ठीक है। और पल्सेस का जो प्रोडक्शन है सपोज मैं एज्यूम कर लेता हूं वो कम हो रहा है, दस हजार रुपए हो रहा है, और वेजिटेबल का और भी कम हो रहा है, सपोज आठ हजार हो रहा है, ठीक है। तो मार्केट एनालिसिस के बिहाफ पर कंपटीशन को देखते हुए गवर्नमेंट ने जो रेट डिसाइड करे हैं, ये वैल्यूज मैंने एज्यूम कर ली अपनी तरफ से कि बारह हजार, पंद्रह हजार, अट्ठारह हजार, दस हजार, आठ हजार, ये ये वैल्यूज है। बताइए आप इसमें से जो ऑप्शन मैंने सिचुएशन हमने एनालाइज करी है, ये कंडीशन हमने यहाँ पे देखी है, आप अपने इस फार्मिंग लैंड में, आप इस आप अपने इस एग्रीकल्चर लैंड में किसका प्रोडक्शन करेंगे? सर ये बहुत सिंपल है, ऑब्वियसली मुझे साफ साफ नजर आ रहा है कि शुगर कैन <clears throat> की जो वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है और मार्केट में दाम अच्छा मिल जाएगा इसका जो चल रहा है फिलहाल अभी, तो हमें शुगर कैन का प्रोडक्शन करना चाहिए। ओके, बिल्कुल ठीक है, यहां तक बिल्कुल ठीक है। लेकिन मान लो मैं इसमें कंडीशन ऐड कर देता हूं, वो क्या कि गवर्नमेंट ने तो प्राइस डिसाइड करा हुआ था शुगर कैन का, लेकिन ऑलरेडी जो शुगर मिल्स हैं या फिर जहां पर भी हम यूज करते हैं शुगर कैन का, वहां पर ऑलरेडी शुगर कैन पहले से बहुत ज्यादा पड़ा हुआ है, ठीक है, उसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा, वो पड़े पड़े खराब हो रहा है, ठीक है, उसका कंजम्पशन नहीं हो पा रहा। तो क्या ऐसी सिचुएशन में शुगर कैन का प्रोडक्शन करना ठीक रहेगा? यस और नो? डेफिनेटली नहीं, क्योंकि आप प्रोड्यूस तो कर दोगे और गवर्नमेंट ने जो प्राइस डिसाइड करा हुआ है, ठीक है, वो भी आपको मिल जाएगा, लेकिन अगर हम इसका एक इकोनॉमिक इंपैक्ट देखें तो इस सिचुएशन में उसका यूटिलाइजेशन ही नहीं हो पाएगा। भाई आपने शुगर कैन तैयार कर दिया, प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर दिया, लेकिन मार्केट में किसी ने खरीदा ही नहीं। तो सीधी सी बात यहां पर क्या निकल के आ गई कि इस सिचुएशन में आपका प्रोडक्शन जो आपने करा है वेस्ट हो जाएगा। आपने जो टाइम उसमें लगाया, आपने जो उसमें एक्सपेंडिचर करा, जो जमीन की फर्टिलिटी का इस्तेमाल हुआ, वो सब कुछ बेकार हो गया। और ये सारी चीजें क्या थी? एग्रीकल्चर लैंड, उसकी फर्टिलिटी, आपकी मेहनत, ये क्या थी? ये रिसोर्सेज थे। रिसोर्सेज पहले से ही कम है, अगर आप उनको वेस्ट करोगे तो वांट्स को पूरा कैसे कर पाओगे? तो बेटर क्या है, आपने फिर रिजेक्ट करा कि यार शुगर कैन करना ठीक नहीं रहेगा, आप बढ़े किस पर? राइस पर। फिर आपने राइस के बारे में स्टडी करी, आपने देखा क्या इसकी रिक्वायरमेंट है? हाँ जी है। क्या इसमें जो मार्केट में इसका दाम अच्छा है? हाँ है। क्या बिकने के पूरे पूरे चांसेस हैं? हाँ जी है। तो आपने फिर डिसीजन लिया कि भाई ऑब्वियसली एक काम करते हैं, शुगर कैन का प्रोडक्शन ना कर हमें राइस का प्रोडक्शन करना चाहिए इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि मार्केट में उसकी सेल भी हो सके और उसकी जो यूज है उसका वो भी किया जा सके। अब यहां पर ऑल्दो सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी थी? शुगर कैन की, लेकिन उसका कोई बेनिफिट नहीं था। <coughs> तो आपने मूव करा किसकी तरफ? राइस की तरफ। <coughs> क्लियर दोस्तों? डन। <coughs> ऐसे ही अगर हम आगे बढ़े और इसको थोड़ा क्या कहते हैं एनालाइज करते हैं। चलिए भाई, ये जो एरिया था, अगर आप इसमें राइस का प्रोडक्शन करते हैं तो हंड्रेड के जी मान लीजिए, हंड्रेड के जी जो राइस है वो प्रोड्यूस हो जाएगा। लेकिन और फर्दर एनालाइज करने के बाद पता चला कि भाई एक काम करते हैं यार, सिक्सटी मतलब सिक्सटी परसेंट एरिया में अगर मैं राइस प्रोड्यूस करूं तो वो काफी है। फोर्टी के जी जो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस होगा, हो सकता है वो कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करे, मार्केट में ना बिके, मुझे भी जरूरत नहीं है, मेरे घर में पड़ा हुआ है। तो फिर एक काम करते हैं, इसमें थर्ड ऑप्शन किस पर चले गए हम? वीट पर। वीट का प्रोडक्शन करते हैं। इसमें किसका प्रोडक्शन करते हैं? वीट पर। मतलब जिसकी जितनी गुंजाइश है मार्केट में बिकने की उतना प्रोडक्शन करते हैं, क्योंकि अगर चालीस किलो राइस भी अगर आपने एक्स्ट्रा प्रोड्यूस कर दिया तो हो सकता है फिर वो भी ना बिके। ये मैंने अपनी तरफ से एग्जाम्पल जो टर्म्स हैं वो एज्यूम करी है। तो अब देखो यहां पर जो पूरा का पूरा आपने एनालिसिस करा, ठीक है, कि भाई शुगर कैन का प्रोडक्शन वैल्यू ज्यादा है लेकिन मार्केट में बिकने के चांसेस कम है, आप राइस पे गए। राइस भी आपने देखा कि ठीक है जरूरत है लेकिन सारे में करने की जरूरत नहीं है, वीट पर आ जाओ। तो आपने क्या देखा, वीट की जो रैंक थी वो थर्ड थी अगर वैल्यू के हिसाब से जाए तो, कोई गुंजाइश नहीं थी उसके प्रोडक्शन की। लेकिन फिर भी जब हमने सिचुएशन को पूरी तरीके से अच्छे तरीके से एनालाइज करा तो हमें क्या नतीजा निकल के आया कि वीट का प्रोडक्शन भी किया जा सकता है। दोस्तों ये आपके सामने प्रॉब्लम थी, वांट्स, रिसोर्सेज, स्केर्सिटी, उसकी वजह से इकोनॉमिक प्रॉब्लम थी। किसको सेलेक्ट करें, उस सिलेक्शन के लिए आपने सिचुएशंस को प्रॉपरली स्टडी करा, प्रॉपरली समझा और फिर आपने फाइनली डिसीजन लिया कि मुझे राइस और वीट का प्रोडक्शन करना चाहिए। दोस्तों इसी सिचुएशन को इसी सिचुएशन को कहा जाता है ECONOMICS. इसी सिचुएशन को कहा जाता है क्या? ECONOMICS. Yes exactly. यहां पर जो वांट्स और रिसोर्सेज की सिचुएशन थी उसे हमने स्केर्सिटी का नाम दिया, that's called scarcity. Scarcity leads to economic problem, क्योंकि हमारी सारी वांट्स पूरी नहीं हो सकती, तो हमें सिलेक्शन करना पड़ता है, किसको सेलेक्ट करें, that is a problem. और उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए जो हमने एक स्टडी करी है, ठीक है, जो हमने पूरा एनालिसिस करा है, उस पूरे एनालिसिस को ही क्या कहा जाता है? ECONOMICS कहा जाता है। So economic problem is what solved by economics. आपका नेक्स्ट वीक टेस्ट है, टेस्ट में आपको चार सब्जेक्ट प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। अभी आपके पास छह दिन का समय है या मान लीजिए आठ दिन का समय है और आपके पास चार सब्जेक्ट है, ठीक है। आप क्या करोगे? मान लीजिए चार सब्जेक्ट हैं, आपका ECONOMICS है, अकाउंट्स है, मैथ्स है और मान लीजिए एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है, ठीक है। अब ये चार सब्जेक्ट आपको कवर करने हैं, आठ दिन आपके पास है, आप क्या करेंगे बताइए, आप क्या करेंगे? सर दो दो दिन पर सब्जेक्ट, हम ऐसा करेंगे। I don't think so आप ऐसा करेंगे, और ऐसा करना चाहिए क्योंकि आपके सामने चार सब्जेक्ट हैं। अब चारों सब्जेक्ट आपके बिल्कुल इक्वल लेवल पे है, ये एक प्रोबेबिलिटी इस चीज की बहुत कम है। आप डेफिनेटली किसी सब्जेक्ट में थोड़े ज्यादा स्ट्रांग होंगे, किसी सब्जेक्ट में वीक होंगे, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आपको आपके पास आपको लगता है कि जो आठ दिन है वो बहुत कम है, आठ दिन आर रिसोर्सेज, ठीक है। वांट्स क्या है, मेरे सब में नाइंटी परसेंट आने चाहिए, ठीक है, लेकिन ऑब्वियसली आठ दिन बहुत कम है, वांट्स मेरी क्या है, बहुत ज्यादा है। ये सिचुएशन क्या है, स्केर्सिटी। अब मैं किसको पढ़ूं, किसको कितना टाइम दूं, that is economic problem. और फिर इमीडिएटली आप कहो कि दो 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 दिन पर सब्जेक्ट, शायद ये गलत होगा। क्यों? आप जिस सब्जेक्ट में वीक हैं उसको टाइम ज्यादा देना चाहेंगे, जिस सब्जेक्ट में आपको पता है कि मेरी पकड़ अच्छी है, मैं इसमें अच्छा स्कोर कर लूंगा, तो उसको शायद आप एक ही दिन देंगे। तो यहां पर क्या है, आप अपनी टाइम मैनेजमेंट करते हो, आप चीजों को संभालते हो कि भाई यार जिसमें वीक हूं उसके क्वेश्चन पेपर हम ज्यादा करेंगे, उसको टाइम ज्यादा देंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं एज्यूम कर रहा हूं, मान लीजिए आप मैथ्स में थोड़े वीक हैं, जो नॉर्मली अक्सर होता है ज्यादातर स्टूडेंट्स के साथ, ठीक है, हम मैथ्स में थोड़े वीक हैं या वीक भी नहीं है, कंसेप्ट क्लियर लेकिन प्रैक्टिस की जरूरत है, यार मैथ्स को तीन दिन देना ठीक है, ठीक है, तीन दिन दे देंगे। हम ECONOMICS में स्ट्रांग है, VINIT सर पढ़ाते हैं बढ़िया, मजेदार, समझ आ जाता है, है ना, सही बात है कि नहीं, thank you. तो ऑब्वियसली इस सिचुएशन में आप क्या किया, ठीक है इसके नोट्स हमारे तैयार हैं, बस गो थ्रू करना होगा, इसको हम एक दिन में प्रिपेयर कर लेंगे। तो ये जो टाइम डिस्ट्रीब्यूशन आप करते हो, कि अपने रिसोर्सेज को एनालाइज करके, इसी को हम क्या कहते हैं? ECONOMICS कहते हैं। That is what economics. Economics सबसे पहले शुरू होती है जो हम सीखते हैं किससे? अपनी मदर से। भाई मान लीजिए घर में जो आपकी सब्जी आनी है, ग्रोसरी आनी है, बिल्स पे होने हैं। अब मान लीजिए मोस्टली जो होता है भाई फादर ने एक पर्टिकुलर अमाउंट कमाकर मम्मा के हाथ में दे दिया। अब उस उस चीज को कौन मैनेज करता है? हमारी मम्मी मैनेज करती है कि भाई इतने की ग्रोसरी आएगी, इतने का आपका जो वेजिटेबल्स है वो आएंगी, जो अदर कोई रिक्वायरमेंट है घर की बाय करना है वो उतने का आएगा। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है भाई, ऑब्वियसली आपकी डिमांड ज्यादा है, हाउस होल्ड की डिमांड ज्यादा है, वो सारी उस अमाउंट में पूरी नहीं हो पाएंगी, लेकिन एक बेस्ट पॉसिबल वे में यूटिलाइज करना उस मनी को, उस रिसोर्स को ही कहा जाता है क्या? ECONOMICS. तो अब डेफिनेशन जो आपने पहले लिखी, अगर आप उसकी तरफ नजर डालें, हमने क्या लिखा हुआ है? Economics is about making choice. Economics is about what? Making choice. Yes, हम चॉइस करना सीखते हैं। चॉइस हम क्यों करना सीखते हैं? वो इसलिए सीखते हैं क्योंकि सारी प्रॉब्लम शुरू हुई कहां से? स्केर्सिटी से। So it is about making choice in the presence of what? Scarcity. Scarcity थी, स्केर्सिटी ने हमें क्या इकोनॉमिक प्रॉब्लम दी, और इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को इकोनॉमिक प्रॉब्लम को हमने सॉल्व करा किससे? ECONOMICS से। So that is the scenario for what? Economics and economic problem. ठीक है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। रिसोर्सेज आपके कम थे, वांट्स हमारी ज्यादा थी, उसे हमने स्केर्सिटी का नाम दिया। Scarcity is what? Excess of human wants over available resources. Resources कम है, वांट्स ज्यादा है। अब क्योंकि ऑब्वियसली सारी वांट्स पूरी नहीं हो सकती, हमें सिलेक्शन करना पड़ता है यार, किसका आ, किसका प्रोडक्शन करें, किसका ना करें, किस रिक्वायरमेंट को पूरा करें, किसको ना करें। That is problem of choice. Economic problem का नाम दिया गया उसको। एंड फाइनली इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो हमने एक सब्जेक्ट तैयार करा, हमने एक थ्योरी क्रिएट करी, अपना एनालिसिस किया, that all comes under the what? Economics. Okay friends, done. तो होप ये टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। बहुत सारे एग्जाम्पल हमने इसके देखे, इसको हटा देते हैं। अब यहां पर okay, so that is what the meaning of economics, that is what about making choice in the presence of scarcity. अब आते हैं ECONOMICS के दायरे पर। ठीक है, जो ECONOMICS का दायरा है वो कितने हिस्सों में डिवाइडेड है, और इसके बारे में हमने शायद पहले भी कोई जानकारी ले रखी होगी, अगर नहीं तो कोई बात नहीं। आइए, अगर मैं ECONOMICS की बात करूं, अगर मैं ECONOMICS की बात करूं, इसको दो पार्ट में डिवाइड करा गया है दोस्तों। एक है micro economics and the next is what? Macro economics. Okay, अगर मैं बात कर रहा हूं MICRO और अगर मैं बात कर रहा हूं मैक्रो, तो दोनों में एक ही डिफरेंस है, एक आई है और एक ए है। I means individual and A means all और एग्रीगेट।
Okay my friends, micro economics macro economics एक ही वर्ड का डिफरेंस हमें नजर आ रहा था। एक था क्या आपका micro I individual and macro A all और एग्रीगेट, ठीक है, ये डिफरेंस इनमें निकल के आता है। सो, ECONOMICS को स्पेशली uh, दो पार्ट्स में, दो स्टडीज में डिवाइड करा गया है, micro economics, macro economics. Micro present करता है इंडिविजुअल स्टडी, मैक्रो प्रेजेंट करता है एग्रीगेट स्टडी। सर ये है क्या, समझाइए इसको। ओके, ध्यान दीजिए, अगर हम बात करें MICRO की, वो क्या है, देखो भाई ये मान लीजिए एक पेन है, पेन ही पेन ही है, मानना क्या, मार्कर है। अब ऑब्वियसली इस पेन का, इस पेन को बनाने में कितनी प्रोडक्शन कॉस्ट आई, ठीक है, इस पेन को बेचने के लिए कितना एडवर्टीजमेंट किया गया, ये पेन किस मार्केट में प्रेजेंट होता है, किस मार्केट में सबसे ज्यादा बिकता है, ठीक है, इस पर प्रॉफिट कितना है, मार्केट में इसकी डिमांड कितनी है, मार्केट में इसके सप्लायर कितने हैं। अब ये जो तमाम चीजें हमारी स्टडी के स्टडी के लिए हमारे सामने आएंगी, ये सब जुड़ी हुई है किससे, सिर्फ इस एक पेन से, ठीक है। हम सब कुछ स्टडी कर रहे हैं इस पेन के बारे में। So friends, that is what micro study, that is what individual study, कि हम यहां पर एक ही कंपोनेंट को लेकर चल रहे हैं, एक ही कम्युनिटी को लेकर चल रहे हैं और <coughs> सॉरी और उसके बारे में ये तमाम चीजें डिस्कस कर रहे हैं। That is what micro study, ठीक है। एक पर्टिकुलर फैमिली की इनकम क्या है, उस फैमिली की डिमांड कितनी है, फैमिली की सप्लाई कितनी है, तो हम एक इंडिविजुअल यूनिट को स्टडी कर रहे हैं। एक फर्म एक्स लिमिटेड, वो क्या, उनकी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कैसा है, वो कौन कौन सी मशीन यूज कर रहे हैं, कौन सा प्रोडक्ट बना रहे हैं, मार्केट में उनका कितना शेयर है, प्रॉफिट रेशो क्या है, ये तमाम चीजें एक अकेली study, that is micro study, that is what आपका इंडिविजुअल स्टडी। तो जब भी हम स्टडी कर रहे हैं किसी इंडिविजुअल यूनिट के बारे में, किसी भी इंडिविजुअल यूनिट के बारे में, that is what known as micro economics, micro study. अब लेकिन हमने बात करी थी इस पेन की, क्या मार्केट में सिर्फ ये पेन ही इकलौती यूनिट है या इकलौती कमोडिटी है? नहीं, मार्केट में इसके जैसी बहुत कमोडिटीज हैं, इवन अदर कमोडिटीज भी हैं। उन सब की स्टडी कंबाइंड बेसिस पर एक साथ करना, उसे कहा जाता है क्या, एग्रीगेट स्टडी, मैक्रो स्टडी। जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं सबकी डिमांड के बारे में पता लगाना, सबकी सप्लाई कितनी है उसके बारे में जानकारी लेना, उन सबका एवरेज प्राइस क्या है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना, इन तमाम चीजों को इसको कहा जाता है आपका क्या, मैक्रो ECONOMICS यानी कि मैक्रो स्टडी, ठीक है। तो जब भी आप एक सिंगल यूनिट की स्टडी कर रहे हैं तो MICRO स्टडी है, और सबको ओवरऑल एक साथ स्टडी कर रहे हैं तो वो मैक्रो ECONOMICS है। इसके और एग्जाम्पल देखते हैं। देखो <clears throat> जैसे अगर मैं बात करूं, ये पेन है, ये पेन दस रुपए का है, एज्यूम कर लेते हैं, ये पेन दस रुपए से बारह रुपए बढ़ गया, ओके। तो जी मैंने रेट निकाल लिया, परसेंटेज निकाल दी कि यार पिछले साल प्राइस दस था, इस साल बारह है, रेशो निकाल दो, बीस परसेंट से प्राइस बढ़ गया वगैरह वगैरह। अब इसमें प्रॉफिट चेंज हो गया, ये कुछ भी है, मैं स्टडी कर रहा हूं, मान लो प्राइस का ही चेंज देख लेते हैं, तो ये क्या हुआ आपका MICRO स्टडी। लेकिन दोस्तों आपको याद होगा हमने इनिशियल क्लासेस में आपका ECONOMICS की एक टॉपिक पढ़ा था प्राइस इंडेक्स। क्या पढ़ा था? Price index. उसमें लेस्पियर, पास्चे, फिशर्स ये मेथड हमने पढ़े थे और उसमें हम अदर मेथड्स भी, वेटेड एवरेज मेथड भी निकालते हैं। तो उसमें क्या होता था कि उसमें हमारे पास ए बी सी डी करके चार पांच कमोडिटी होती थी और दो डिफरेंट ईयर में उनके प्राइजेस अवेलेबल होते थे किसी भी तरीके से, ठीक है। हम क्या करते थे, कुछ फॉर्मूला लगाते थे और फाइनली पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद एक प्राइस इंडेक्स निकाल देते थे। मान लीजिए मैंने जूम कर लिया, इसका एक सौ पच्चीस आ गया, कितना आ गया एक सौ पच्चीस। सौ परसेंट से बढ़कर ये एक सौ पच्चीस परसेंट हो गया, यानी कि चेंज कितने का आया, पच्चीस परसेंट का, ठीक है। ध्यान दीजिए, बेसिकली प्राइस इंडेक्स होता क्या था? Price index is a study of macro economics. यहां पर ए दस से बारह हुआ, बी जैसे अगर हम बात करें, चलो उसको एग्जांपल को बाद में बताता हूं। दस से बारह, दस सौ से एक सौ पचास, कोई पूछे कि कमोडिटी के प्राइसेस महंगे हो गए, हाँ जी प्राइस बढ़ गए, महंगाई हो गई है, इन्फ्लेशन हो गई है, ठीक है। अच्छा कितने से बढ़े आपसे पूछा गया, तो क्या आप कभी भी ये बताओगे कि जी ए के दस से बारह हुए, बी के सौ से एक सौ पचास हुए, डी के चालीस से पचास हुए, इस तरह से बताओगे? नहीं, ऐसे तो पता नहीं कितनी कमोडिटीज मार्केट में, कब तक बताते रहोगे। आप क्या करते हो, आप एवरेज बेसिस पर सबका एक रेट निकाल लेते हो कि यार ऑन एन एवरेज सबका मिलाकर ओवरऑल स्टडी करके जो प्राइस बढ़े हैं वो पच्चीस परसेंट बढ़े हैं। तो ये क्या शो कर रहा है? Macro economics. आपसे पूछा गया आपके कितने मार्क्स आए लास्ट एग्जाम में, ठीक है, कितने परसेंट आपने स्कोर करा, तो क्या आप हर सब्जेक्ट का अलग अलग बताते हो, मैथ्स का इतना, ECONOMICS का इतना, आपका इंग्लिश का इतना? नहीं, आपने ओवर इंडिविजुअली बताओगे तो वो क्या है, MICRO कंटेंट। लेकिन आपने कंबाइंड बेसिस पर एक वैल्यू बता दी कि भाई हमने इतना परसेंट स्कोर करा, that is macro, उसमें सारे आपके जो सब्जेक्ट्स है वो कवर हो गए। एक फर्म ये पेन बना पेन बना रहा है कौन, रोडिटो, ठीक है, ये कंपनी है इस पेन को बना रही है, इसका प्रोडक्शन कितना है एक कंपनी का, दस हजार यूनिट, MICRO स्टडी। लेकिन क्या ये पेन इकलौती यही कंपनी बना रही है? नहीं, पूरी इंडस्ट्री है इसकी, आपकी अदर कंपनीज भी, फ्लेयर है आपका, रेनॉल्ड्स है, ना जाने कितनी कंपनी है। सो ऑब्वियसली सबको टोटल कर दो तो वो क्या बन जाएगा, macro study. So whenever friends you are studying about a single unit, it is a micro study, and whenever you are studying what, आपका combined aggregate level की, तो वो क्या हो जाएगा आपका मैक्रो ECONOMICS, ठीक है। तो अगर हम डेफिनेशन की बात करें <coughs> कि इनकी डेफिनेशन क्या है, आइए उसको भी लिख लेते हैं। So micro economics is about, लिखिए micro economics, micro economics is a branch of economics, branch of economics which studies which studies economic relationship, economic relationship, economic problems, economic relationships, economic problems and and their solutions in an economy at individual level, at individual level. So obviously यहां पर जो as a part of conclusion जो मेन वर्ड निकल कर आया है वो है इंडिविजुअल लेवल। ठीक इसी तरीके से हम मैक्रो ECONOMICS की मीनिंग की बात करते हैं। Macro economics is a branch of economics is a branch of economics which studies which studies economic relationships economic relationships economic problems and their solutions of an economy of an economy. Sir ये तो बिल्कुल सेम लिख दिया आपने डेफिनेशन, यहां तक बिल्कुल सेम आ रहा है, बस MICRO की जगह मैक्रो है एग्जैक्टली, लेकिन लास्ट वर्ड चेंज होगा एट एग्रीगेट लेवल और एज अ होल। ठीक है, दोनों में से कोई भी टर्म आप यूज कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली चीज एक ही है, हमारे बहुत सारे इकोनॉमिक इश्यूज हैं, हमारी बहुत सारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स का हम सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं, सॉल्यूशन पता लगाते हैं ताकि इकोनॉमी सर्वाइव कर सके। ठीक है, वो ECONOMICS है। अगर वो स्टडी आप कर रहे हो इंडिविजुअल लेवल पर, that is micro study, और अगर वही स्टडी आप कर रहे हो ओवरऑल लेवल पे, एक <clears throat> combined level पे, सो that is what आपका micro economics. ओके, अगर हम एग्जांपल की बात करें इसकी तो क्या हो जाएगा, demand for a good, demand for a good, supply of a firm, ठीक है, ऐसे ही income of an individual, या फिर price of a commodity, of a good, whatever, ठीक है। तो यहां पर जो एग्जांपल हमने लिखा है demand for, supply of, income, price, यहां पर क्या चीज कॉमन आ रही है? You are concentrating only an individual unit, या तो गुड है या फर्म है या इंडिविजुअल है, कमोडिटी है, आप किसी एक पर कंसंट्रेट कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन मैक्रो में that is what individual level, लेकिन मैक्रो में एग्रीगेट लेवल। क्या एग्जांपल बनेंगे, इन्हीं से बना लेते हैं। <coughs> यहां पर डिमांड फॉर गुड है, एक गुड था, सबको जोड़ दोगे तो वो क्या हो जाएगा, that is aggregate demand, aggregate demand. ठीक ऐसे ही सप्लाई एक फर्म की, that is supply of a firm, सबको जोड़ दो तो वो क्या बन जाएगा, aggregate supply, aggregate supply. Income of an individual, ठीक है, एक ही इनकम, micro economics सबकी जोड़ दो, ओवरऑल एग्रीगेट इनकम। लेकिन उससे बेटर वर्ड क्या है, हम क्या क्या यूज कर सकते हैं, नेशनल इनकम, नेशनल इनकम, पूरी कंट्री की इनकम। ठीक उसी तरीके से प्राइस ऑफ अ कमोडिटी, ठीक है, ये प्राइस एक गुड का हुआ, सबका कंबाइंड अगर आप निकालोगे तो जनरल प्राइस लेवल या प्राइस इंडेक्स, चलो मैं जनरल प्राइस लेवल लिख देता हूं, that is all about price study, general price level, price index के जैसा। ठीक है दोस्तों, तो यहां पर हमने लेवल डिफरेंस देखा, MICRO और मैक्रो में क्या मेन डिफरेंस निकल के आता है। जो मेन डिफरेंस इसमें है वो यही है कि ये इंडिविजुअल यूनिट है, ये एक आपका नैरो कॉन्सेप्ट है, और उसका बड़ा प्रारूप एक एज एन एग्रीगेट लेवल पर जो हम स्टडी कर रहे हैं वो है आपका macro economics. Got it my friends, यहां तक हमने कंटेंट जो है अपना समझा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, इसको यहां से हटा देते हैं, <clears throat> इसको यहां से हटा देते हैं। आगे अभी हमने चर्चा करी थी एक हेडिंग के बारे में, ECONOMICS की मीनिंग। होप आप लोगों को अब पूरी तरह से क्लियर हो गई होगी। ठीक है, यहां पर हमने ECONOMICS की मीनिंग के बारे में चर्चा करी। अब ECONOMICS को हमने जोड़ा था एक वर्ड के साथ, इकोनॉमिक प्रॉब्लम के साथ, कि बेसिकली इकोनॉमिक प्रॉब्लम होता क्या है। ठीक है, तो वो हमने समझा कि भाई हमारे रिसोर्सेज क्या हैं वो कम है, और हमारी जो वांट्स है वो क्या है, ज्यादा है, उसकी वजह से जो प्रॉब्लम अराइज हो रही है उसको हमने इकोनॉमिक प्रॉब्लम का नाम दिया। ठीक है, तो हमारे लिए सबसे पहले तो यही सवाल, अब उसका थोड़ा कंटेंट कंटिन्यू करते हैं कि why why economic problem arise, economic problem हमारे सामने क्यों अराइज होती है। एक सिंपल सा कंटेंट हमारे सामने क्वेश्चन आ जाता है। तो इजी है दोस्तों, इसमें कोई डिफरेंस वाली बात नहीं है, दिक्कत वाली बात नहीं। सबसे पहला पॉइंट क्या इसमें, एक तो हमारी जो वांट्स हैं वो क्या होती हैं, अनलिमिटेड, अनलिमिटेड वांट्स। जो ह्यूमन वांट्स हैं वो एंडलेस हैं, जो ह्यूमन वांट्स हैं वो क्या है, एंडलेस हैं, and arise one after another, one after another. ठीक है, वांट्स क्या है? अनलिमिटेड है, एक पूरी होती है उसके बाद आपकी दूसरी अराइज हो जाती है, तो ये खत्म नहीं हो रही, वांट्स हमारी बहुत ज्यादा है। और दूसरी ओर जो नेचर ने हमें रिसोर्सेज दिए हैं वो लिमिटेड है, limited resources, limited resources provided by nature in limited quantity, limited quantity. ठीक है, लेकिन लिमिटेड रिसोर्सेज की जो कहानी है, <clears throat> resources की जो प्रॉब्लम है, वो पहली प्रॉब्लम क्या है कि वो लिमिटेड है। प्रॉब्लम यहां पर खत्म नहीं होती। लिमिटेड रिसोर्सेज के होने से फर्दर होने के कारण भी एक और जो प्रॉब्लम इसको बढ़ावा देती है वो क्या है? That is what? Alternative uses of resources. It means can only be used, sorry sorry sorry, can be used in different manner, different manner, but one at one time, one at one time. ठीक है सर, इसको समझाइए, ऑल्टरनेटिव यूज को समझाइए। देखो देखो समझते हैं, बिल्कुल इजी है, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है। इसका मतलब क्या है? देखो रिसोर्सेस कम है और ऑब्वियस सी बात है लिमिटेड है, कम है, और ऑल्टरनेटिव यूज ऑफ रिसोर्सेज है, ये ज्यादा समझने वाली चीज है। देखो आपके पास वही फार्मिंग लैंड वाला एग्जांपल लेते हैं। आपके पास जमीन है खेती करने के लिए और आप उसमें प्रोडक्शन कर सकते हो, आप उसमें प्रोडक्शन कर सकते हो आ, किसका बताइए सबसे पहले? वीट का। किसका? वीट का, गेहूं का। और किसका कर सकते हो? गेहूं का। और किसका कर सकते हो? गेहूं का। और किसका कर सकते हो? गेहूं का। सर ये क्या बार बार गेहूं आ रहा है? हाँ जी, मान लीजिए मान लीजिए जो एग्रीकल्चर लैंड आपके पास है उसमें कोई और, हालांकि ऐसा नहीं होता लेकिन मैं एक एजम्पशन लेकर चल रहा हूं, ठीक है, कि भाई उसमें जो खेती हो सकती है वो सिर्फ गेहूं की हो सकती है। अगर आप उसमें राइस का प्रोडक्शन करोगे तो वो प्रोड्यूस नहीं होगा, अगर आप उसमें sugar cane sugar cane produce करेंगे तो वो प्रोड्यूस नहीं होगा। जो वहां की फर्टिलिटी है, जो मिट्टी है, वो सिर्फ वीट का प्रोडक्शन कर सकती है, गेहूं का प्रोडक्शन कर सकती है। अब क्या इस सिचुएशन में आपके सामने इकोनॉमिक प्रॉब्लम होगी? नहीं होगी। उसमें इकोनॉमिक प्रॉब्लम का सवाल ही पैदा नहीं होता। आपके पास ऑप्शन ही एक है, आपको यहीं जाना है, so there is no problem, आपको उसी रास्ते पर चलना है। तो यहां पर आपके पास जो रिसोर्सेज हैं वो भले कम है, लिमिटेड है, लेकिन उनका ऑल्टरनेटिव यूज नहीं है। आपको पता है कल या परसों या आज से ही काम शुरू करो, हमें वीट का ही प्रोडक्शन करना है। So in this situation there is no economic problem. Economic problem कहां शुरू होती है? जब आप उस यूज, आप उस एग्रीकल्चर लैंड का, आप उस रिसोर्स का डिफरेंट मैनर में इस्तेमाल कर सकते हैं, डिफरेंट मैनर में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस सिचुएशन को कहा जाता है alternative uses of resources. Problem आपके सामने कब शुरू होगी कि यार इसमें वीट का प्रोडक्शन भी हो सकता है, इसमें शुगर कैन भी प्रोड्यूस हो सकता है, इसमें राइस भी प्रोड्यूस हो सकता है, किसका करूं? तो यहां प्रॉब्लम शुरू होगी। ठीक है भाई, सीधी सी बात है, आपका आपके पास फैक्ट्री है, आपके पास मशीन है, उस मशीन से सिर्फ प्लास्टिक के प्रोडक्ट बनाने का काम हो सकता है, तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम आपके सामने है। पर हाँ, प्लास्टिक भी मतलब आ, मान लीजिए आप ये पेन बना सकते हो, that's it, और कुछ उससे नहीं बनेगा, तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उससे पेन भी बनाए जा सकते हैं, उससे चेयर भी बनाई जा सकती है, उससे कोई और प्लास्टिक इक्विपमेंट बनाई जा सकती है। तो वहां आपके सामने प्रॉब्लम आएगी कि किस कारोबार में हम जाएं। तो वो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ऑल्टरनेटिव यूज थे उस रिसोर्सेज के। ओके फ्रेंड्स, तो ये तीन मेन रीजन होते हैं जिसकी वजह से इकोनॉमिक प्रॉब्लम हमारे सामने आती है। दो हम ऑलरेडी पढ़ चुके थे कि अनलिमिटेड वांट्स और उसके बाद क्या आपका लिमिटेड रिसोर्सेज। ठीक है, वांट्स आपकी क्या है, बहुत ज्यादा है, अनलिमिटेड है, और रिसोर्सेज क्या है, लिमिटेड है। लेकिन प्रॉब्लम सिर्फ यहां तक नहीं है, रिसोर्सेज लिमिटेड तो है ही, साथ ही उनका यूज भी क्या है, ऑल्टरनेटिव। जैसे एक, एक और एग्जांपल समझाता हूं मैं आपको इसका। भाई मान लीजिए आप क्या कहते हैं, आपकी एक मिल्क डेयरी है। अब मिल्क आपके पास आता है, आपको पता है आपके पास कोई फर्दर इक्विपमेंट नहीं है, आपके पास कोई फर्दर इक्विपमेंट नहीं है, you have only one option, milk आएगा, पैक करके सेल करना है, that's it. तो आपके सामने यहां पर इकोनॉमिक प्रॉब्लम नहीं है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? आपके पास इक्विपमेंट नहीं है, तो आप मिल्क जहां से आया आपने उसको पैकिंग करी और आगे फॉरवर्ड कर दिया, बेच दिया। लेकिन आपके सामने इकोनॉमिक प्रॉब्लम कब शुरू होगी? मान लीजिए आपके पास सारे इक्विपमेंट है, आप बटर बनाने का काम कर सकते हो, वो मशीन आपके पास है, आप उससे कर्ड बनाने का काम कर सकते, दही बनाने का काम कर सकते हो, ठीक है, आप उससे पनीर बनाने का काम कर सकते हो। अब क्योंकि आपके पास मिल्क के बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हो गए, तो कौन सा करोगे? कौन सा डायरेक्ट बेचना ठीक रहेगा, या पनीर बनाकर बेचना ठीक रहेगा, या कर्ड बनाकर बेचना ठीक रहेगा? तो ये सारे ऑप्शन जब आपके सामने आएंगे तो ऑब्वियस सी बात है उस सिचुएशन में आपके समक्ष इकोनॉमिक प्रॉब्लम आएगी। तो जब जब ऑल्टरनेटिव यूज होंगे तब तब इकोनॉमिक प्रॉब्लम अराइज होगी। Okay friends, so that is all about the content of economic problem. ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, इसको यहां से हटा देते हैं। अब यहां पर हमारे सिलेबस के कंटेंट के हिसाब से जो मेजर वर्ड हमारे सामने आता है, जो सिलेबस में हमें पढ़ना है, and the word is central problem.
The word is what? Central problem. Sir अब ये क्या है? अभी एक प्रॉब्लम से हटे थे, इकोनॉमिक प्रॉब्लम से, अभी दूसरा भी हमारे सामने आ गया। हाँ जी, इसको भी कवर करते हैं। देखिए सेंट्रल प्रॉब्लम बेसिकली है क्या, समझते हैं। ये इकोनॉमिक प्रॉब्लम ही है, खत्म। ये इकोनॉमिक प्रॉब्लम ही है। जो हमने इकोनॉमिक प्रॉब्लम का मतलब अभी समझा, economic problem is what? Problem of choice. Economic problem is what? Problem of choice. ये वही है। तो सर हम इसको अलग अलग क्यों पढ़ रहे हैं, ध्यान देंगे दोस्तों। जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, जो प्रॉब्लम ऑफ चॉइस है, रिसोर्सेस का कम होना, ठीक है, और क्या कहते हैं आपका वांट्स का ज्यादा होना और रिसोर्सेस का ऑल्टरनेटिव यूज होना, ये जो प्रॉब्लम है किसी पर्टिकुलर फैमिली या किसी पर्टिकुलर सोसाइटी या किसी पर्टिकुलर कंट्री के सामने नहीं आती है। ये वर्ल्ड में जितने भी फैमिलीज हैं, जितने भी लोग हैं, जितनी भी कंट्रीज हैं, सबके सामने आती है। चाहे आपकी पुअर से पुअर कंट्री है या रिच से रिच कंट्री है, उनके सब उन सब के सामने इकोनॉमिक प्रॉब्लम अराइज होती है। So you can say economic problem is common problem among all the countries. अगर एक पुअर कंट्री है तो अपनी बेसिक नेसेसिटीज को पूरा करने की प्रॉब्लम उनके सामने होती है। इवन अगर एक रिच कंट्री होती है तो उस स्टैंडर्ड को मेंटेन करने के लिए, फर्दर उसमें इनकम जनरेट करने के लिए उनके सामने भी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो ऑब्वियसली चाहे रिच हो या पुअर हो, सभी के सामने जो हमने अभी इकोनॉमिक प्रॉब्लम की बात करी, प्रॉब्लम प्रॉब्लम ऑफ चॉइस की बात करी, वो आती है। तो because economic problem is common problem, economic problem is a central point for all the countries, जहां पर सब आके रुक जाती हैं, इसीलिए इकोनॉमिक प्रॉब्लम को ही सेंट्रल प्रॉब्लम कहा जाता है। तो अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं, since since economic problems are faced not only by not only by not only by a family, comma a society or a country a country but it is but it is faced by the whole world whole world. Therefore economic problem is known as central problem. इसीलिए इकोनॉमिक प्रॉब्लम को ही सेंट्रल प्रॉब्लम का नाम दिया जाता है। ओके फ्रेंड्स, अब यहां पर हमारे सामने जो सवाल उठता है वो ये कि टाइप्स, सेंट्रल प्रॉब्लम के टाइप्स कितने हैं, कितने पार्ट में हम सेंट्रल प्रॉब्लम को डिवाइड करते हैं। तो दोस्तों मेजरली अगर हम बात करें तो सेंट्रल प्रॉब्लम को हम तीन पार्ट, हालांकि सेंट्रल प्रॉब्लम बहुत तरह की होती है, ठीक है, जो हम अगर हम कहें पॉवर्टी, वो भी एक सेंट्रल प्रॉब्लम है। अगर हम बात करें प्रॉब्लम ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, वो भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, ठीक है। लेकिन मेन कंटेंट के हिसाब से जो हमें पढ़ना है वो तीन पार्ट में है। पहला है problem of problem of allocation of resources, दूसरा है problem of fuller utilization of resources, तीसरा है growth of resources, problem of growth of resources. तो अगर आप देखेंगे हर प्रॉब्लम में क्या चीज कॉमन आ रही है, रिसोर्सेज कॉमन आ रहे हैं। क्या रिसोर्सेज वर्ड जो है वो कॉमन आ रहा है, ऑफ भी आ रहा है इसका मतलब, लेकिन मेन वर्ड तो क्या रिसोर्सेज है ना, ठीक है। सो ऑब्वियसली अगर हम बात करें रिसोर्सेज, क्योंकि रिसोर्सेज क्या है, कम है, लिमिटेड है, तो हमारी प्रॉब्लम उन्हीं को लेकर है, तो उन्हीं के उन्हीं से रिलेटेड हम सारी की सारी बातें डिस्कस करते हैं। फर्दर एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज भी, ये जो प्रॉब्लम है ये फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइड है। कौन कौन से? सबसे पहला what to produce and how much to produce, what to produce and how much to produce. दूसरा है how to produce, दूसरा है how to produce, and finally last is for whom to produce, for whom to produce. ठीक है दोस्तों, तो ये चीजें हमें यहां पर डिस्कस करनी है कि बेसिकली जो आ, हमारी सेंट्रल प्रॉब्लम है, जो प्रॉब्लम्स ऑफ the country होती हैं, वो मेजरली कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है और उनके अंदर क्या क्या कंटेंट है। हाँ, ये चीज क्लियर हो गई है कि जो प्रॉब्लम्स हैं वो रिलेटेड है किससे, रिसोर्सेज से। वो किससे रिलेटेड है, रिसोर्सेज से रिलेटेड है। और पहले वाली प्रॉब्लम को फर्दर हमने तीन पार्ट में डिवाइड करा है, what to produce and how much to produce, how to produce, for whom to produce. Okay दोस्तों, आज की क्लास में हम इतना ही रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम टॉपिक शुरू करेंगे इन प्रॉब्लम्स को लेकर, और होपफुली ये सारा कंटेंट हम नेक्स्ट क्लास में फिनिश कर लेंगे कि सेंट्रल प्रॉब्लम की जो टाइप्स हैं वो क्या हैं और उनका दायरा क्या है, उनके अंदर कंटेंट हमारा क्या क्या आता है। तब तक आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो भी हमने आज की क्लास में किया है उसे एक बार रिवाइज करिएगा, ठीक है, समझिएगा, अपने नोट्स पूरे करिएगा। अगर किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक में आपको डाउट आता है तो नंबर आपके पास मेरा है, आप मुझे आ, मेल कर लीजिए, व्हाट्सअप कर लीजिए, व्हाटएवर, ठीक है, ताकि जो प्रॉब्लम्स हमारी इमीडिएट बेसिस पर क्रिएट हुई हैं, जो क्वेरीज क्रिएट हुई हैं, अगर वो साथ साथ सॉल्व होती रहेंगी तो फर्दर सिलेबस को कवर करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि जो भी आज क्लास में होता है, किसी भी क्लास में होता है, घर जाकर बस सिंपली उसको रिवाइज करिए, उसमें जो मेन मेन पॉइंट्स हैं, जो मेन मेन क्वेरीज हैं, जो क्वेश्चंस हैं, उनके बारे में सोचिए और डेफिनेटली उनको साथ साथ क्लियर भी करिए, ठीक है। तब तक प्लीज अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। Thank you.